अगर आपका भी मन अशांत रहता है और निर्णय लेने में असमर्थ रहता है, साथ ही किसी भी कार्य में सफलता प्राप्त नहीं हो रही है, इसका मतलब है कि आपकी कुंडली में चंद्रमा कमजोर है। ज्योतिष आचार्य के अनुसार अगर आप भी हर कार्य में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपनी कुंडली में चंद्रमा को मजबूत करना होगा। तो आइए ज्योतिष आचार्य पंडित पंकज पाठक से जानते हैं कि कुंडली में चंद्रमा को किस प्रकार से मजबूत किया जा सकता है, जिससे हम सोचने में और निर्णय लेने में सफलता पा सकें।
यदि आपकी कुंडली में चंद्रमा ठीक नहीं है, चंद्रमा अच्छी स्थिति में नहीं है, या चंद्रमा आपकी जन्म कुंडली में चौथे, छठवें, आठवें, बारहवें स्थान पर विराजमान है, या आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जो है शनि राहु केतु के साथ विद्यमान है, या चंद्रमा अपने शत्रु की राशि में विराजमान है या शत्रु के साथ विराजमान है, तो ये चंद्रमा ठीक नहीं माना जाता है, अर्थात आपकी कुंडली का चंद्रमा ठीक नहीं है। तो ऐसी स्थिति में हमें कार्यों में सफलता की प्राप्ति नहीं होती है, बार बार हम परिश्रम करते हैं फिर भी हमको सफलता की प्राप्ति नहीं होती है, मन सदैव अशांत रहता है, मन में किसी प्रकार का अज्ञात भय बना रहता है और साथ ही बनते बनते काम बिगड़ जाते हैं। यदि ऐसी स्थिति आपके साथ है तो निश्चित ही आपकी जन्म कुंडली में या गोचर में चंद्रमा आपका ठीक नहीं है। तो इस चंद्रमा को हमको ठीक करना पड़ेगा, चंद्रदेव को हमको प्रसन्न करना पड़ेगा। इसके लिए कुछ उपाय हम आपको बताते हैं। इन उपायों को करने से निश्चित ही चंद्रमा आपको शुभ फल देगा। पहला उपाय है कि चंद्रदेव को मजबूत करने के लिए सोमवार का व्रत करें और सोमवार के दिन भगवान देवाधिदेव महादेव का, भगवान शिव का और पार्वती जी का अभिषेक करें, साथ ही चंद्रमा का पूजन करें। ऐसा करने से चंद्रमा के द्वारा आपको शुभ फल की प्राप्ति होगी। दूसरा उपाय, कच्चे दूध से भगवान महादेव का किसी विद्वान ब्राह्मण के द्वारा रुद्र पाठ के द्वारा रुद्राभिषेक कराइए। ऐसा करने से चंद्रमा आपको शुभ फल देगा। चंद्रमा का दान हमको करना चाहिए। चंद्र के दान में कहा गया है कच्चा दूध, दही, शक्कर, चावल, चांदी, कपूर और सफेद वस्त्र, इन सात प्रकार की सफेद वस्तुओं को उस सफेद वस्त्र में बांध करके किसी ब्राह्मण को दान करने से चंद्रमा जो है शुभ फल देता है। इसके अतिरिक्त किसी विद्वान ब्राह्मण के द्वारा संकल्प देकर के आप तंत्रोक्त, वेदोक्त या पुराणोक्त मंत्र का जप करा सकते हैं, हवन करा सकते हैं। जब शांति से, ग्रह शांति से जो है चंद्रमा आपको सुफल प्रदान करेगा।
और घर के मंदिर में एक मोर पंख रखना चाहिए, यह वास्तु का उपाय है। वास्तु के अनुसार चंद्रमा को आपको ठीक करना है तो घर के मंदिर में एक मोर पंख हमको पूरा जो है टूटा हुआ ना हो, पूरा एक मोर पंख जो है पूजन के स्थान पर रखने से भी चंद्रमा शुभ फल देता है। और वास्तु के अनुसार दूसरा उपाय यह है कि घर में नल टपकता हो या पानी व्यर्थ में बर्बाद होता हो तो चंद्रमा आपका शुभ फल देता है। तो इस स्थिति को भी हमको सुधारना चाहिए जिससे जल की बर्बादी ना हो।